अब हम पढ़ेंगे अवर्गीकृत बारम्बारता बंटन सारणी के लिए माध्य अर्थात mean ज्ञात करना। जैसा कि पहले हम देख चुके हैं, माध्य का जो फॉर्मूला होता है X bar is equal to sigma F X upon sigma F. यहाँ पर सिग्मा का अर्थ है योग, एफ का मतलब है ये बारंबारता है, सिग्मा एफ हो जाएगा इन सब बारंबारताओं का योग, और सिग्मा एफ एक्स हो जाएगा एफ और एक्स का पहले गुणा करेंगे और उसके बाद में जो भी यहाँ पर मान प्राप्त होंगे उन सब का योग करेंगे, वह मान हो जाएगा सिग्मा एफ एक्स। तो हम इनका मल्टीप्लिकेशन करके देखते हैं, एफ और एक्स का गुणा 0.1 मल्टीप्लाई बाय 30, 0.1 मल्टीप्लाई बाय 30। जैसा कि आप जानते हैं दशमलव को यहाँ से हटाकर यहाँ नीचे एक लिख सकते हैं और पॉइंट के बाद में एक संख्या तो एक जीरो लगा सकते हैं। जीरो से जीरो कट जाएगा और आंसर आएगा 3। इसी तरह से 0.2 multiply by 60 will be equal to 12, 0.3 multiply by 20 will be equal to 6, 0.4 multiply by 40 will be equal to 16, 0.5 multiply by 10 will be equal to 5 and 0.6 multiply by 50 will be equal to 30। इस तरह से हमें एफ एक्स प्राप्त होता है। यहाँ पर हमें जो ज़रूरत है वो है सिग्मा एफ एक्स की, तो हम इन सब का योग करते हैं। It is equal to 72 and it is equal to sigma F 210। Sigma F का मान आया 210 और सिग्मा एफ एक्स जो आ रहा है वह आ रहा है 72। अब हम हमारे पास में जो फॉर्मूला है X bar is equal to sigma F X upon sigma F, समांतर माध्य एक्स बार बराबर sigma F X upon sigma F. Sigma F X हमें प्राप्त हो रहा है 72 अपॉन सिग्मा एफ 210। इसे हम 7.2 अपॉन 21 लिख सकते हैं and it will be equal to 2.4 upon 7 and it is equal to 0.3 342 and so on.
अब यहाँ पर देखिए, दशमलव के बाद में हमें जो मान ज्ञात करना है वो दो अंकों तक ज्ञात करना है, तो इसका सन्निकटन मान हम ज्ञात करते हैं। अगर यहाँ पर जो राशि आ रही है वो पाँच से बड़ी होती तो हम उसको हटाकर यहाँ पर एक अंक बढ़ा देते, अर्थात चार की जगह पाँच कर देते। लेकिन चूंकि यह राशि पाँच से छोटी है इसलिए इसका सन्निकटन मान जो होगा वो हम 0.34 ही लिखेंगे। X bar is equal to zero point three four, it will be answer. तो अवर्गीकृत बारम्बारता बंटन सारणी के लिए माध्य ज्ञात करने के लिए आपको यह फॉर्मूला याद करना है, X bar is equal to sigma F X upon sigma F, जहां पर सिग्मा का मतलब होता है योग और एफ का मतलब होता है इनकी बारंबारता। सिग्मा एफ हो जाएगा इनकी बारंबारताओं का योग और सिग्मा एफ एक्स हो जाएगा एफ और एक्स का गुणा करने के बाद में जो भी हमें प्राप्त होता है उन सब का योग। और इस तरह से हम गणना करके इसे हल कर सकते हैं।